नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों मैं हूँ संतोस और आप देखरें टेक्निकल संतोस है दोस्तों आज मैं आप सबको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने फोटो का बैक्ग्राउंड कैसे रिमूब कर सकते हैं और दूसर को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन कर जरूँ टेस्ट कर देना लेटस्ट वीडियो के लिए तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों फोटो का बैक्राउंड रिमूब करने के लिए सिंपली आपको गूगल लेना है मोवाइल म ndz. यहां पे आपको सर्च मारना है कि यहां पर बैक ग्रांट रिमूबर मार के भी आपको यह वेब साइट आजाएगा आप जैसे सर्च मारेंगे गूंगल में है भी वेबसाइट आ जायाएगा रिमूब डॉट बीजी इस पर आपको क्लिक कर देना है इसके बाद दोस्तों ये वेबसाइट खुल जायागा कुछ ऐसा इंटर्फिस आयागा और यहां पर आपको अप्सन दिखराऊगा अप्लोड इमेज का यहां पर आपको इस पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद आपको फोटो चूज कर लेना है जहां भी आपका फॉन में या लैप्टॉप में आपको फोटो यहां से सेलेक्ट कर लेना है कोई है तो मैं फोटो सेलेक्ट कर लेता हूं सब्सक्राइब करा है तो मैं यह सेलेक्ट कर लिया इसके बाद आपको डूबल क्लिक कर लेना है वहां पर आप देख सकते लिए और देख से तो यह तो इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यह जो बैक्डाउंड रिमूव इमेज है यह आपका डाउनलोड हो जाएगा तो आप यहाँ नीचे देख सकते हैं यह जो इमेज है यह डाउनलोड हो गया है अगर आप दूसरा बैक्डाउंड लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इडिट पर क्लिक करना है और यहां से आप कोई साभी बैक्गराउंड लगा सकते हैं जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं इतने सारे बैक्गराउंड हैं यहां पे आप इसमें से कोई भी लगा सकते हैं जैसे कि example के लिए मैं एक background आपको लगा के दिखा दे रहा हूं यह background दोस्तों मैं आपको लगा के दिखा दे रहा हूं इस पर आपको click करने और click करने के बाद आपको आप यहाँ पर देख सकते यह background आ चुका है अगर आप change करना चाहते तो यहाँ से आप कोई लगा सकते दूसरा और इसके बाद अगर आप इसे blur करना चाहते है थो और आप background blur करना चाहते तो आप इस पर click कर दें कुछ इसके बाद आप देख सकते background व्लर हो गया और अगर आप डाॉनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ डाउनलोड पर दनते हैं ठीद नेिएपा ने यह आपका डाउनलॉड हो जाएगा इसनक पर इसके बाद को डाउनलोड इमेजक पर क्लिक करना और आप देख सकते हैं यह इमेज जो मेरा डाउनलोड हो चुका है तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना कोई भी इमेज का बैक्राइड रिमूब करके आप कोई भी बैक्राइड यहां पर लगा सकते हैं यहां पर बैक्राइड है यहां के पास कोई और बैक्राइड है तो आप यहां से उसे सेलेट करके और यहां बैक्राउंड पर लगा सकते हैं तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जुरूर प्रेस कर देना लेटेस्ट वीडियो के नोटिकेशन के लिए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में